Created with free version for non-commercial use.
Akashvani Bhopal से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार के तीन वर्ष पूरे। श्री मोदी ने कहा कि इस दौरान लोगों के जीवन में बदलाव लाने के लिए प्रभावी कदम उठाए गए। प्रदेश में भी केंद्र सरकार के तीन वर्ष पूरे होने पर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। वहीं कांग्रेस ने मोदी सरकार को हर मोर्चे पर विफल बताया। प्रदेश भाजपा ने रेत उत्खनन को लेकर सवाल उठाने वाले पूर्व मंत्री कमल पटेल को नोटिस जारी किया और राज्य के कई क्षेत्रों में कल सुबह तक गरज चमक की स्थिति बनने की संभावना। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली एनडीए सरकार के आज तीन वर्ष पूरे हो गए हैं। इस अवसर पर देश और प्रदेश में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम में देश के सबसे बड़े नदी पुल धौला सादिया का उद्घाटन किया। श्री मोदी ने कहा कि इस पुल का नामकरण महान गायक भूपेन हजारिका के नाम पर किया जाएगा। वहीं एक ट्वीट में प्रधानमंत्री ने कहा कि लोगों के जीवन में बदलाव के लिए प्रभावी कदम उठाए गए हैं। प्रदेश में आज से भाजपा द्वारा मोदी फेस्ट अभियान शुरू किया गया है। इसके तहत प्रदेश के सभी जिलों में विशेष कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इनमें केंद्रीय मंत्री, पार्टी पदाधिकारी, सांसद, मंत्री, विधायक, निगम मंडलों के पदाधिकारी भाग ले रहे हैं। इन कार्यक्रमों के दौरान केंद्र सरकार के तीन वर्ष के कार्यकाल की उपलब्धियों से जनता को रूबरू कराया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अब से कुछ ही देर में भोपाल के रेतघाट क्षेत्र में राजा भोज सेतु का शुभारंभ करेंगे। केंद्रीय पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने आज एनडीए सरकार के तीन वर्ष के पूरे होने के उपलक्ष्य में मुरैना जिले के सबलगढ़ अस्पताल में निर्माण कार्यों का लोकार्पण किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश में कानून का राज है। श्री मोदी के नेतृत्व में भाजपा सरकार बेहतर कार्य कर रही है। साथ ही पेयजल संकट से जूझ रहे इलाकों में राज्य सरकार पानी पहुंचाने का काम कर रही है। श्री तोमर ने कहा कि मनरेगा के तहत चौबीस हजार करोड़ रुपए बजट में से सड़सठ प्रतिशत राशि जल संरक्षण पर खर्च की जाएगी। कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव मुकुल वासनिक ने आरोप लगाया है कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार चुनाव से पूर्व किए गए वायदों को पूरा करने में नाकाम रही है। आज भोपाल में पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि झूठी वाहवाही, नारेबाजी और अतिशयोक्तिपूर्ण बयानबाजी पिछले तीन सालों में मोदी सरकार की पहचान रहे। श्री वासनिक ने कहा कि केंद्र सरकार बाहरी और आंतरिक सुरक्षा के मुद्दे पर विफल रही है। वहीं किसानों, नौजवानों और अर्थव्यवस्था को लेकर किए गए वादे भी धोखा साबित हुए।
राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने कहा है कि देश की जनता के साथ प्रभावी संवाद बनाए रखना आज के समय की जरूरत है। मन की बात the social revolution on radio और मार्चिंग विद the billion दो पुस्तकों का विमोचन करने के बाद श्री मुखर्जी ने कहा कि आकाशवाणी से प्रसारित मन की बात कार्यक्रम एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। राष्ट्रपति ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक प्रभावी संवाद रखने वाले व्यक्ति हैं और मन की बात कार्यक्रम के माध्यम से देश की जनता के साथ बराबर संपर्क में रहते हैं। स्वच्छ भारत अभियान के माध्यम से देश को खुले में शौच से मुक्त करने की दिशा में काम चल रहा है। शिवपुरी जिले को 2018 तक शौच मुक्त करने का लक्ष्य लिया गया है। पेश है एक रिपोर्ट।
शिवपुरी जिले में स्वच्छ भारत अभियान के कारण कई गांवों में प्रगति के रास्ते खुले हैं। इस अभियान के कारण आज शहर ही नहीं, गांव में भी स्वच्छता के प्रति लोगों में जागरूकता बढ़ी है। इसी का परिणाम है कि जिले के ग्रामीण इलाकों में सतासी हजार व्यक्तिगत शौचालयों का निर्माण हो चुका है। इसके अलावा 125 ग्राम पंचायतें खुले में शौच से मुक्त हो चुकी हैं। पूरे जिले को दिसंबर 2018 तक खुले में शौच से मुक्त करने का लक्ष्य रखा गया है। इस दिशा में गांव-गांव में जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। इस समय स्वच्छता प्रेरक ग्रामीण इलाकों में लोगों को खुले में शौच जाने से होने वाले नुकसान और घरों में शौचालय बनाने के फायदे बता रहे हैं। जिले में ऐसी ग्राम पंचायतें जो ओडीएफ हो चुकी हैं, उन ग्राम पंचायतों में शासन की विभिन्न योजनाओं को प्राथमिकता के आधार पर क्रियान्वित किया जा रहा है। इन ग्राम पंचायतों के सचिव और पंचायतों को सम्मानित भी किया जा रहा है। प्रादेशिक समाचार के लिए शिवपुरी से रंजीत गुप्ता।
राज्य निर्वाचन आयोग ने जानकारी दी है कि नगर पालिका निर्वाचन 2017 के लिए अभ्यर्थियों को अब ऑनलाइन नाम निर्देशन पत्र भरने की भी सुविधा दी गई है। अब तक अभ्यर्थी परंपरागत प्रक्रिया से रिटर्निंग ऑफिसर के समक्ष नाम निर्देशन पत्र प्रस्तुत करते रहे हैं। ऑनलाइन नामांकन भरने के लिए आयोग ने ऑल इन एप्लीकेशन तैयार किया है। अभ्यर्थी इससे किसी भी समय नाम निर्देशन पत्र भर सकेंगे। ओवरराइटिंग और अपठनीयता की वजह से नामांकन रद्द होने की संभावना भी इससे खत्म हो जाएगी। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot in पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। प्रदेश में पिछले कुछ दिन से अवैध खनन को लेकर अपनी बयानबाजी से चर्चाओं में आए अपनी ही पार्टी के पूर्व मंत्री कमल पटेल पर कड़ा रुख अपनाते हुए भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है। पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता रजनीश अग्रवाल ने बताया कि श्री पटेल के पिछले कुछ दिनों से सार्वजनिक बयानबाजी और सोशल मीडिया पर लगातार चल रहे अभियान से पार्टी की छवि धूमिल हो रही थी। इसे देखते हुए पार्टी की प्रदेश इकाई के अध्यक्ष नंदकुमार सिंह चौहान ने उन्हें नोटिस जारी करते हुए उनसे सात दिन में जवाब मांगा है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि जुलाई में होने वाले पौधरोपण कार्यक्रम की जानकारी जन जन तक पहुंचाई जाए। उन्होंने जन अभियान परिषद के सदस्यों से कहा कि स्वयंसेवकों के पंजीयन के लिए अभियान स्तर पर कार्रवाई की जाए। व्यापार जगत की प्रमुख संस्था Federation of Indian Chamber of Commerce and Industries FICCI द्वारा मध्यप्रदेश की state police emergency response system dial hundred को स्मार्ट पुलिसिंग का स्पेशल ज्यूरी अवार्ड दिया गया है। पुलिस मुख्यालय की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक मध्यप्रदेश पुलिस की ओर से ये अवार्ड अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक दूरसंचार और पुलिस अधीक्षक डायल 100 ने ग्रहण किया। ग्रामोदय से भारत उदय अभियान के अंतर्गत संस्कृति एवं पर्यटन राज्य मंत्री सुरेंद्र पटवा ने रायसेन जिले के सुल्तानपुर के ग्राम किनगी में छप्पन लाख की लागत से निर्मित नवीन हाई स्कूल भवन का लोकार्पण किया। उन्होंने ग्राम चंपानेर में भी सीसी रोड का लोकार्पण तथा खेल मैदान का भूमि पूजन भी किया। मौसम। पिछले 24 घंटों के दौरान राज्य के उज्जैन संभाग में कुछ स्थानों पर और इंदौर तथा रीवा संभागों में कहीं कहीं हल्की बारिश दर्ज की गई। शेष संभागों में आमतौर पर मौसम शुष्क रहा। उज्जैन जिले के खाचरौद में पांच सेंटीमीटर और धार में एक सेंटीमीटर बारिश दर्ज की गई। होशंगाबाद, दमोह और नौगांव जिलों में लू का प्रभाव रहा। अधिकतम तापमान चंबल और ग्वालियर संभाग के जिलों में सामान्य और अन्य संभागों में सामान्य से अधिक दर्ज किए गए। सर्वाधिक अधिकतम तापमान 45 डिग्री सेल्सियस होशंगाबाद, दमोह और नौगांव में दर्ज किया गया। मौसम केंद्र ने कल सुबह तक शहडोल और रीवा संभाग तथा मंडला, बालाघाट, सिवनी, पन्ना और दमोह जिलों में गरज चमक की स्थिति बनने की संभावना जताई है। वहीं अन्य स्थानों पर धूल भरी आंधी चल सकती है। चंबल, सागर और होशंगाबाद संभाग के साथ ही कुछ अन्य जिलों में लू चलने की चेतावनी दी गई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। सतना महापौर ने आज नगर के कुछ हिस्सों में साफ सफाई और पेयजल का निरीक्षण किया। देवास जिले में नवीन औद्योगिक क्षेत्र में भूखंड आवंटन ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से किया जा रहा है। कटनी में दीनदयाल उपाध्याय जन्म शताब्दी वर्ष के उपलक्ष्य में भारतीय जनता पार्टी नगर मंडल द्वारा शहर के प्रतिभाओं के सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। सागर संसदीय क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी सांसद लक्ष्मी नारायण यादव ने 2019 के लोकसभा चुनाव के लिए आवेदन नहीं करने की घोषणा की है। जल संसाधन मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्र ने दतिया शहर में नियमित पेयजल आपूर्ति के लिए एक बैठक में समीक्षा की। मुख्यमंत्री तीर्थ दर्शन योजना के तहत 29 मई को टीकमगढ़ से एक विशेष रेलगाड़ी जगन्नाथपुरी के लिए रवाना होगी। राज्य शासन द्वारा मध्यप्रदेश गौपालन एवं पशु संवर्धन बोर्ड के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को राज्य मंत्री स्तर का दर्जा दिया गया है। खंडवा जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी ने हरसूद जनपद में लापरवाही बरतने वाले सचिव और रोजगार सहायकों के विरुद्ध कार्रवाई के निर्देश दिए हैं।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार के तीन वर्ष पूरे। श्री मोदी ने कहा कि इस दौरान लोगों के जीवन में बदलाव लाने के लिए प्रभावी कदम उठाए गए। प्रदेश में भी केंद्र सरकार के तीन वर्ष पूरे होने पर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। वहीं कांग्रेस ने मोदी सरकार को हर मोर्चे पर विफल बताया। प्रदेश भाजपा ने रेत उत्खनन को लेकर सवाल उठाने वाले पूर्व मंत्री कमल पटेल को नोटिस जारी किया और राज्य के कई क्षेत्रों में कल सुबह तक गरज चमक की स्थिति बनने की संभावना। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।
Created with free version for non-commercial use.